आइए इस वीडियो में देखते हैं कि articles a an और द का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है, कैसे होता है, और इसको टी एच ई को कहाँ पे हम द बोलते हैं और कहाँ पे हम दी बोलते हैं। तो हम ये सब देखेंगे इस वीडियो में। जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आपके सामने मैंने कुछ नाउन्स लिखी हैं। इन नाउन्स को देखिए और मुझे बताइए कि इनके सामने ए लिखूं या An लिखूं। एप्पल आप सब जानते हैं, An लिखा जाएगा, एक वावल साउंड है। तो वावल साउंड पे फोकस करना है, ना कि केवल लेटर पे। मैं समझ रहा हूं कि ए ई आई ओ यू हम लोग कहते हैं, ए ई आई ओ यू, ये वावल लेटर्स हैं, out of 26 letters in the English alphabet, बाकी सारे कॉन्सोनेंट्स हैं। वावल साउंड्स की जहां बात करते हैं तो अगर आप हिंदी बोलते हैं तो जैसे स्वर और व्यंजन होता है, स्वर में छोटे आ, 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 ई, ई, ये सब स्वर हैं। व्यंजन है क से लेके ज्ञा तक। तो स्वर की जो बात हो रही है वो सब हैं वावल साउंड्स। तो लेटर देखा आपने, चलिए यहाँ तो लेटर ही ए है तो कोई बात नहीं, An लिख दिया आपने। आइसक्रीम, यहाँ भी सेम केस है, An लिख दिया। अब ये आया यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी में य की साउंड है, य, तो ये एक कॉन्सोनेंट साउंड है, इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे ए। हालांकि लेटर यू है, कोई कंफ्यूजन में सोच सकता है कि ये वाल लिखा है यहाँ पे तो, लेकिन ये साउंड वावल साउंड नहीं है, इसलिए आप इसको ए यूनिवर्सिटी बोलेंगे। ऐसे ही एक्सरे, अब कहने को तो ये एक्स लिखा है, लग सकता है कि कॉन्सोनेंट है, लेकिन साउंड अगर पहले देखें तो आ रही है ए, ए की पहले एक्सरे, तो जो ये साउंड है इनिशियल वो एक वावल साउंड है, तो हम बोलेंगे An एक्सरे। अम्ब्रेला, ये वावल साउंड है, तो यू की ये वावल साउंड है और यू की एक कॉन्सोनेंट साउंड है। An M A in English, same reason जो कि हमने An एक्सरे में लिखा था, जो इनिशियल साउंड है एम बोलने में वो ए की आती है, M, M A, right. So an M A, अगर हम इसको पूरा फुल फॉर्म बोलेंगे इसका तो he is a master in, in master of arts in English ऐसे बोलेंगे। तो मास्टर में क्योंकि म की साउंड आ रही है, कॉन्सोनेंट साउंड है, बट यहाँ एम में वाल साउंड है तो हम An बोलेंगे। Man, he is obviously a man. तो ये तो आपने देख लिया। तो articles के लिए अक्सर स्कूल कॉलेजेस में पढ़ाया जाता है कि ये नाउन्स के पहले आते हैं। अब ये काफ़ी कंफ्यूजन पैदा कर सकता है क्योंकि ये बिल्कुल सरासर गलत बात है कि नाउन्स के पहले आते हैं, ये नाउन्स के लिए आते हैं। अब इस बात से मतलब क्या है, यहाँ पे तो सब मैंने नाउन के आगे लिख दिया articles a और An, तो आपको लग रहा है हाँ भाई ये तो सही है, नाउन के पहले आ रहे हैं। अगर मैं यहीं पे इसको लिख दूं ओल्ड मैन, ठीक है, आप इस सबको भूल जाइए, मैं लिख दूं यहां पे ओल्ड मैन, तो आप इसको बोलेंगे an old man, he is an old man. तो नाउन तो आपका ये था, नाउन के पहले तो यहां पे एडजेक्टिव लग गया, आर्टिकल आपका इसके ही पहले आया, लेकिन ये जो An है, अब यहां पे इंपॉर्टेंट चीज है, ये यूज किया जा रहा है मैन के लिए, लेकिन ये ए या An होगा ये डिसाइड करेगा इसके जो सबसे पास लिखा वर्ड है ये ओल्ड, इसमें कौन सी साउंड है, इसमें वाल साउंड है या इसमें कॉन्सोनेंट साउंड है। तो ये An ओल्ड मैन मैं कह रहा हूं क्योंकि यहां पे वाल साउंड है, तो ये An ओल्ड मैन हो गया। अगर ये अ टॉल मैन होता तो ये अ आता, अ टॉल मैन। तो ये जो आर्टिकल लिखा है ये यूज तो मैन के लिए हो रहा है, ये टॉल के लिए नहीं हो रहा, he is a tall नहीं बोल रहे हैं, ही is a man बोल रहे हैं, तो यूज तो इसके लिए हो रहा है, लेकिन ये ए या An होगा ये डिसाइड ये करेगा कि ये इसके सबसे पास का वर्ड कौन सा है। तो आप प्लीज ये ना सोचें कि articles जो हैं ये नाउन के पहले लिखे जाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। articles नाउन्स के लिए लिखे जाते हैं। किन नाउन्स के लिए लिखे जाते हैं? नाउन्स जो कि सिंगुलर हैं। मैं ए और An की बात कर रहा हूं अभी, ए और An जो articles हैं ये सिंगुलर के लिए लिखे जाते हैं और ये काउंटेबल नाउन्स के लिए लिखे जाते हैं। तो अगर आपको काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन्स का कुछ डिफरेंस देखना हो तो आप, अ, मेरे नाउन का एक वीडियो मैंने डाला हुआ है, उसमें देख सकते हैं कि काउंटेबल और अनकाउंटेबल का क्या डिफरेंस है। तो ए और An की जहां तक बात है ये सिंगुलर और काउंटेबल नाउन्स के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। आपके सामने सारे सिंगुलर और काउंटेबल नाउन्स लिखे थे। तो अब आ जाते हैं हम लोग थोड़ा सा टी एच ई पे डिस्कशन कर लेते हैं, कब इसको दा बोलते हैं, कब इसको दी बोलते हैं, और फिर हम लोग देखेंगे इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं a an और दा को। तो अगर मैं एक अर्नेस्ट हेमिंगवे का एक बहुत, अ, फेमस नॉवेल है, मैं लिख देता हूं उसका नाम, और आप इसको पढ़ के बताइए कि आप इसको क्या बोलेंगे। इसमें दो जगह टी एच ई लिखा है, इसको हम पढ़ेंगे दी ओल्ड मैन, यहां पे हम इसको दी बोलेंगे, दी ओल्ड मैन, और यहां पे हम इसको द बोलेंगे, the old man and the sea. Reason क्या है, यहां पे ये एक वाल साउंड के पहले बोला जा रहा है, तो यहां पे एक वाल साउंड है, दी ओल्ड मैन हमने देखा था पीछे भी, तो the old man and the sea, ये कॉन्सोनेंट साउंड है, स साउंड है सी में, तो एक कॉन्सोनेंट साउंड आएगी तो उसके पहले हम द बोलेंगे।
अगर वाल साउंड है तो उसके पहले हम दी बोलेंगे। तो एक बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट, जहाँ वाल साउंड है वहाँ आप दी बोलेंगे और जहाँ कॉन्सोनेंट साउंड है वहाँ आप द बोलेंगे। The old man and the sea. अब बात आती है कि इनको इस्तेमाल कहाँ कहाँ करें। हमने तो सब कुछ कह दिया, An ओल्ड मैन भी कह दिया, दी ओल्ड मैन भी कह दिया, An एप्पल भी कह सकते हैं, दी एप्पल भी कह सकते हैं। तो कहाँ ए या An लगेगा और कहाँ दी लगेगा, इस पे बात करते हैं। एक सेंटेंस देखिए, अगर मैं कहूँ we saw an old man, the man walked with a stick, the stick was made out of teak wood, right? We saw an old man, the man walked with a stick, the stick was made out of teak wood. अब जरा देखिए यहाँ पे द का इस्तेमाल भी हो रहा है, अ का इस्तेमाल भी हो रहा है, कहाँ कहाँ। एक तो ये आर्टिकल लग रहा है we saw an old man. यहाँ पे हम ओल्ड मैन को, इस इंसान को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं पहली बार। ये किसी स्पेसिफिक इंसान की बात नहीं हो रही है, ये कोई भी हो सकता है। हमने यहाँ पे उसको पहली बार बताया, तो हम यहाँ पे ए या An का इस्तेमाल करेंगे। अगर ये होता we saw a man, तो हम ए बोलते, क्योंकि यहाँ पे एक वाल लगा हुआ, वाल साउंड लगी हुई है ओल्ड की, तो यहाँ हम An बोल रहे हैं। We saw an old man, we saw a man भी हो सकता था। हम पहली बार बता रहे हैं, काफी अनस्पेसिफिक, इनस्पेसिफिक चीज है, इनडेफिनिट है, तो इसलिए हम इनको इनडेफिनिट articles भी बोलते हैं। इनडेफिनिट articles, कोई स्पेसिफिक नहीं है, कोई पक्की बात नहीं है यहाँ पे कौन सा आदमी है ये। We saw an old man, right? The man walked. अब हम यहाँ अब द बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं हम? अब हम इस इनस्पेसिफिक आदमी की बात कर रहे हैं, अब हम इस आदमी की बात कर रहे हैं। हमने पहले उसको इंट्रोड्यूस कर दिया, तब तो ये ए या An था, लेकिन तब इनडेफिनिट था, अब ये डेफिनेट हो गया है। अब यहाँ हमें पता है किस आदमी की बात हो रही है भाई, अब ये डेफिनेट आर्टिकल लगेगा, तो ये डेफिनेट आर्टिकल की श्रेणी में आते हैं। मतलब जब हमें पता नहीं था किस आदमी की बात हो रही तब तो a an चल रहा था, जब हमें पता चल गया भाई इंट्रोड्यूस कर दिया हमने ये आदमी है, अब हम इसके लिए डेफिनेट आर्टिकल द का इस्तेमाल करेंगे। The man walked with a stick, a stick, फिर एक आर्टिकल आया इनडेफिनेट आर्टिकल, हम किसी भी स्टिक की बात कर रहे हैं, एक स्टिक थी उनके पास, याद रखिए ये स्टिल काउंटेबल है, सिंगुलर है, एक स्टिक थी। The stick was made out of teak wood. किस स्टिक की बात हो रही है? इस स्टिक की बात हो रही है, हमने जो इंट्रोड्यूस करी दूसरे सेंटेंस में, जिसके साथ वो आदमी चल रहा था। किसी भी स्टिक की बात नहीं हो रही दुनिया जहान में, ये उसी स्टिक की बात हो रही है जिस स्टिक के साथ आदमी चल रहा था। तो जब हम स्पेसिफिक चीजों की बात करते हैं तब हम बात करेंगे डेफिनेट आर्टिकल को यूज करके। जब हम कोई भी स्पेसिफिक चीज डिफाइंड नहीं है तो हम इनडेफिनेट articles का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये इसलिए जानना जरूरी है क्योंकि कई बार आप इंट्रोड्यूस कर रहे होते हैं जब पहले किसी को, तो उसमें दा का इस्तेमाल ना करें, राइट। अगर कोई, तो ये बहुत एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, please open the window, please open the window. अब ये अगर आप किसी से कह रहे हैं रूम में प्लीज ओपन द विंडो, इसका मतलब जो लिसनर है आपका उसको पता है कि आप किस विंडो की बात कर रहे हैं। या तो उस रूम में एक ही विंडो है, या तो उस इंसान को ये पता है कि आप किस विंडो की बात कर रहे हैं। अगर आप ये कह रहे हैं प्लीज ओपन अ विंडो, तो आप उस इंसान को एक चॉइस ही दे रहे हैं, भाई कोई स्पेसिफिक विंडो नहीं मैं कह रहा हूं, हवा हवा नहीं आ रही शायद रूम में, चार पांच खिड़कियां हैं, कोई भी एक खोल दो, please open a window, right. तो यहां पे हम इनडेफिनिट हैं, यहां पे हम बिल्कुल डेफिनेट हैं कि भाई किस विंडो की बात हो रही है, लिसनर को पता है। तो जब लिसनर उस चीज को जान रहा है, फेमिलियर टॉपिक है, फेमिलियर नाउन है डिस्कशन का, तब तो आप डेफिनेट आर्टिकल द का इस्तेमाल करेंगे। जब फेमिलियर नहीं है चीज, इनडेफिनिट है, स्पेसिफाइड नहीं है डिस्कशन में, अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं हुई है, तब तो आप ए या An का इस्तेमाल करेंगे। इस डिस्कशन के बाद आपका कोई कंफ्यूजन हो a an और द पे, मैं a an और द पे इलेबोरेट एक टॉप एक अलग से द पे स्पेशली, क्योंकि इसके और भी काफ़ी यूज़ हैं, हम क्यों दी यूएसए कहते हैं और क्यों दी इंडिया नहीं कहते हैं, इस पे भी हम एक पूरा वीडियो देखेंगे। बट अभी तक के इसमें डिस्कशन में आपको कुछ भी डाउट लगता हो, आपके कुछ कमेंट्स हो, मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइए, मैं आपकी वहाँ पे मदद करने की पूरी कोशिश करूँगा। I hope this discussion helped you. Take care.